सो हेलोरबन वंस एगें वेर वेलकम बैक टो जितने भी स्ट्वेंट से जूसा कॉंशेलिंग में पाट्स बेट करें गए सभी अच्वेंट कर भूप है कि भाई हमें राउंड वन में सीट का एलोट्मेंट नहीं हुआ आ खिरकर हमारा राउंड टू का फाइनली जो की रिज एक हम आखिलेंट घ्राव बतार जुए क्यों यह भी आफिक स्ट्रों? और भी और भी मतब डाउट्स आ रहे तो उससे पहले मैंने एक प्रिविएस वीडियो बनाया गए कि राउंड टू में कि राउंड टू में सीट का अलॉट्मेंट देखने को मिल रहा होगा तो उस वीडियो को भी आप लोग डीटेल में देख सकते हो बाकि इसी तरीके से ज सर्च करी जाती है पिछले दो-तीन सालों का डेटा को देख करके सारी वीडियो बनाया जाती है ना और वह सारा यार मैं जितना वी मतलब डेटा बताता हूं वह पूरा डेटा है समसे करेक्ट भी जाता है सारे एस्वन को मेरे कॉंसेलिंग गाइडेंस में जितने भी कॉंसेलिंग में पार्टिपेट करने वाले हो सी सेफ कॉंसेलिंग में हैर क्या होता है कि आपका जनरल काइटिगरी को एक लाग 15,000 रहेंग तक अराम से नाइटी को मिल जाता है ट्रिपल आइटी भी एक लाग 10,000 एक लाग 15,000 तक देखने को मिल जागा जी अपको तक अगर जो आप लोग सी सेफ कॉंसेलिंग में जरूर से जरूर करना ताकि आपको अच्छे से बेहतरी इन तरीकी से च्वाइस फिलिंग हो पाएगा जिसके बेसिस पे कंफर्म आपको सीट का अलोटमेंट हो पाएगा है ना जोसा से और और भी बहुत अच्छे तरीके स सीस फिलिंग करना होता है क्योंगि सी से फिलिंग का क्या होता है कि आपका एक सिट इसी सुट माइट्रिक्स होता है और प्राइनच के लिए ब्रांचलप के लिए मैंनग नियुक्त कॉलेज meow का का दिया हुए आपको पतर जाएगा अब यह फाइली वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखो जो भी आपको सबसे पहले करना है एंड यह मेंडेटरी है मेरे को आज भी मेरे सबसे पहला प्रोसेस ही आप कहोगा एंड की फीस पेमेंट करना डॉकमेंट का वरिफिकेशन करना ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना जिसे करते हैं और उसके बाद फिर विलिंगनेस और आपको सीट अलाउट्मेंट लेटर डाउनलोड करना है यह चार प्रोसेस सभी को करना ही है है सब्सक्राइट के लिएका सिगनेजर होता है अनुसी करना आपको घूट करना है निकलवा करके वह प्रेंट आपको यह रहता है।one और दोनों साइड का निकलवा करके कि दोनों साइट का मतलब पीडियाफ आपको बना करके आपको वहां पे अपलोड करना एक साइट का करोगे तो में भी आपका डॉक्मेंट्स अंडर वरिफिकेशन बहुत ही ज्यादा टाइम तक रहेगा में भी आपका वेरिफिकेशन भी नहीं हो पाएगा तो इसलिए आप आपको बनवाना है और टेस्ट करवाने के बास सारा रिपोर्ट का जो है रहना चाहिए और इसके साथ सब्सक्राइब डॉक्टर से आप करवाओगे उन डॉक्टर साहब का वहाँ पर जो है अस्टम्प रहना चेह उनका सिगनेचर रहना चेह डेट यह सब रहने चेह बस इतनी चीज़े आपको चाहिए ना बाखी गवर्मेंट रहे फिर प्राइबेट डॉक्टर है इससे कोई फर्क नहीं पड किया हुआ है इसके साथ साथ मेरे कॉंसेलिंग गाइडेंस में जो एक इन्रॉल करे हुए है उन्होंने तो यहां तक होता है कि भाईया मेरे को बहुत ही टाइम से डॉक्मेंट भरिफिकेशन नहीं हो पा रहा था मेरे को जो कॉलेज का एलोटमेंट हुआ पड़ा है ना उ आपका भी तक वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है ग्रीन टिक यानि कि नहीं लिखा पाया है तो आप लोग यह दोनों काम कर सकते हो जो सा कि ऑफिसियल टॉल्फी नंबर से वहां से बात कर सकते हो या तुछ आपको जो कॉलेज का अलोटमेंट हुआ है उस कॉलेज के ऑफिस के तरफ से तो आपने भी देखा होगा कि जैसे आपको मॉक्षेट लोकेशन रिजल्ट आया था तो वहां पर तीन-चार लाइन में उन्होंने लिखा हुआ था कि में भी जो आपको कॉलेज का भी अलोटमेंट हुआ है वह एलोटमेंट हो भी सकता है वह एलोटमेंट बिल होगा ही नहीं याद फिर मतलब की कंफर्म दूसरा कॉलेज के वारे में इसलिए उन्होंने दो तीन लाइन इस तरह के सी लिख दिया है ना लेकिन यार मेरा मानों तो राउंड वन में जो आपको सीट का अलोटमेंट हुआ है वह मैक्समुम चांसे कि यार मतलब कुछ आपको सीट का एलोटमेंट हो जाए bakा राउंड टू में रॉटमेंट को यार मतल governor 2 में मैकसम चांसे की में मतलब क्य में की आपका मिल भी बेटर ही option आपको मिल रहा होगा round five तक लेकिन आते तो आपको तो आराम से आपको राउंड टू में ही आपको एलोट्मेंट हो सकता है लेकिन आपका बहुत ही पीछे यानि की मौक सीट एलोकेशन टू वाला जो सीट का एलोट्मेंट होने का रैंक इतना चाहिए उस रैंक के आपका बॉर्डर लाइन पे अगर रैंक है तो अगर जो इनffenरा इसे वाले को 15她 रैंक भी मिलता है न है अगर 20-25 देखने मिलता है लेकिन अगर जो सबसे लोग पीछे-बीछे मिलता है जो कि जैनरल कार्टेगरी वालों को 55,000, 60,000, 65,000 तक भी आपको एलॉटमेंट होगा वह आपको राउन 4, 5 तक ही एलॉटमेंट हो पा रहा होता है बाकियार फिर से बताना चाहूंगा जनरल कार्टेगरी वालों को एक लग 15,000 रहेंग तक अराम से नाइटी देखने को मिल जाता है ओवी सी काटिगरी वालों को डेर लख रहेंग तक एड़ लाख रहेंग तक भी आपको एनाइटी कॉलेज देखने को मिल जाएगा लेकिन आपको सी सेफ कॉंसेलिंग में अच्छे से आप कॉंसेलिंग कर देखने अगर आपको जो सामय कोई भी कालेज नहीं मिल पाता है तो है ना इस वोटों को यहीं पर करते हैं बाकि कॉलेज एडमीशन तक आपको सारा इंप्रेंट वीडियो मिलता रहेगा मीं एक सोट चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा वीडियो को कर दो